ये थोड़ा सा मुश्किल समय है, एक नाजुक मोड़ है। सीजन की शुरुआत दो शून्य की जीत के साथ हुई कमजोर लगने वाली बांग्लादेश के खिलाफ। यहाँ पर भी ज्यादातर लोग और हम भी उनमें से हैं जो सोच रहे कि चलिए New Zealand को तो हरा देंगे क्योंकि ये हार कर आ रहे हैं, लेकिन निर्णय या परिणाम बिल्कुल उससे विपरीत आए हैं। एरियाज ऑफ कंसर्न क्या है भारत के लिए? टीम सिलेक्शन, क्योंकि Akash Deep ने हार्डली कोई बॉलिंग की इस टेस्ट मैच में, रोहित कैप्टनसी पहले इनिंग, पहले टेस्ट मैच का वो टॉस वाला निर्णय, पिच को गलत पड़ गए, सीनियर खिलाड़ियों की खराब परफॉर्मेंस, सबसे बड़ा एरिया ऑफ कंसर्न क्या है आपके लिए?
देखिए, भारत के लिए सबसे बड़ा दुश्मन कौन था मैं बता रहा हूँ, वो था वेदर, बैंगलोर की वेदर। अगर वेदर अगर सही चलती तो पिच इन लोगों ने बनाई थी वो घूमने वाली विकेट, जिसके अनुसार ही वो अपनी टीम सिलेक्शन उन्होंने किया। अब ये बारिश हो गई मैच के तीन दिन पहले, पिच अंडर कवर थी बहुत दिन तक, जिसके वजह से थोड़ी सी नमी रही और, और टॉस जीत कर वहां पे मौका था भारत के पास कि फील्डिंग करके उसका उपयोग करें, लेकिन पता नहीं क्यों उन्होंने ऐसा सोचा कि हम इस विकेट पे भी बल्लेबाजी कर सकते हैं। लेकिन वहां से जो शुरुआत हुई उसके वजह से टीम सिलेक्शन गलत हुई। फिर एक टेस्ट आप हारते हो तो उसके बाद सेकंड टेस्ट में आते ही आप तीन चेंजेस करते हो टीम में, और ऐसा चेंज करते हो, चले इनको हम इंस्पायरिंग चेंज कह सकते हैं, वॉशिंगटन सुंदर को आप लेके आए, इसका मतलब यही नहीं कि अगर आप कुलदीप को खिलाते तो कुलदीप यहाँ पे रन विकेट नहीं निकाल पाते।
जी जी।
कुलदीप को अगर यहाँ पे मौका मिलता तो शायद वो भी इस तरह के परफॉर्मेंस दे सकते थे। तो कहीं ना कहीं बल्लेबाजी की कमी लगी थी टीम मैनेजमेंट को कि वॉशिंगटन सुंदर लोअर ऑर्डर में आके थोड़े से बैटिंग में भी कंट्रीब्यूट कर देंगे, जिसके वजह से उनको आउट ऑफ द वे जाके उनको लाया गया था। तो इससे हुआ क्या, आने वाले दिनों में देखें बहुत सारी डिस्टर्बेंसेस होंगी टीम में। वो जो जेलिंग अभी दिख रही है ना, वो जेलिंग थोड़ी सी बिखरने वाली है, क्योंकि आपके टीम में स्क्वाड में ऑलरेडी अक्षर जैसे एक प्लेयर हैं जो स्पिनिंग ऑलराउंडर है, जिन्होंने इसके पहले सारे टेस्ट मैचेस जहां पे बॉल घूमती है उनको प्रीफर किया जाता है। लेकिन इस मैच में क्या हुआ, यहाँ पे कुलदीप को भी आपने बाहर बैठाया, उन्होंने भी विकेट चटकाई थी वहां पे बैंगलोर में, लेकिन उसके बाद भी आपने इनको बैठाया। उसके बाद अक्षर को नहीं खिलाए आप, आप आकाश को पहले मैच में नहीं खिलाए, यहाँ खिलाए तो आकाश को आपने बॉलिंग नहीं करवाई सेकेंड इनिंग्स में एक भी ओवर, Jasprit Bumrah से आपने शुरुआत नहीं की। तो ये सब सारी चीजें हैं जो बैकफायर करती गई, करती गई, करती गई। तो कहीं ना कहीं ये सारे जो निर्णय है ये बैकफायर किए हैं।
Rohit Sharma captaincy report card दोनों टेस्ट मैचेस।
बहुत एरियाज है आ, काम करने के लिए, क्योंकि आ, जो जो निर्णय देखिए ये सारे चीजें जो ना मैंने कहा आपको, ये रिपोर्ट कार्ड में ही आप आप निकाल सकते हैं इसका आंसर। और देखिए Jasprit Bumrah अगर आपके टीम में है ना, मैं तो यही कहूंगा कि उनको आप नया बॉल से ही उपयोग करें, वो नहीं कर पाए। आकाश को भी दे सकते थे जब पार्टनरशिप लग रही थी। तो ये सब चीजें हैं। और फील्ड प्लेसमेंट, जैसे मैंने कहा कि सेकेंड इनिंग्स में अगर आप देखें, टॉम लेथम पहले ही ओवर में जब रन निकालना शुरू किए तो सेकेंड ओवर से सिली पॉइंट, शॉर्ट लेग सब हट गया था, मतलब ज्यादा ही डिफेंसिव माइंडसेट में चले गए थे, जिसके वजह से थोड़ी सी रन निकली। उसके बाद आठ ओवर के बाद फिर उन पॉजिटिव हुए, उनको रियलाइज हुआ कि थोड़ा सा कैचिंग पोजीशन रखनी जरूरत है। अश्विन को भी लास्ट मैच में यूटिलाइजेशन नहीं हुई। बहुत सारी पॉजिटिव चीजें हैं, लेकिन और भी जगह है इनको, और भी डिसीजन मेकिंग में थोड़ा सा और ठीक हो सकते हैं मेरे ख्याल से।